वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका संदई हॉल्ट से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो भेजा है सुखलाल वर्मा जी ने, जो कि एक स्थानीय पत्रकार भी हैं, समाज सेवी भी हैं और यहाँ के जो कार्य चल रहे हैं पीलीभीत शाहगढ़ आमान परिवर्तन के पैकेज तीन का जो पार्ट टू है, शाहगढ़ से आगे अब कार्य होना है और धीरे धीरे कार्य रफ्तार पकड़ रहा है। तो यहाँ के जो अपडेट्स हैं वो सुखलाल वर्मा जी की बदौलत हम लोगों तक पहुँच पाती है, मिल पाती है। तो ये लेवल क्रॉसिंग है और यहाँ पर जो गेटमैन के लिए केबिन बनाया गया है, आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत यहाँ पर चित्रकारी की गई है। पैकेज तीन के अंदर जितने भी हॉल्ट और स्टेशंस हमने देखे अभी तक, सभी में बहुत ज़्यादा चित्रकारी की गई है, काफ़ी अच्छे से डेकोरेट किया गया है। अगर हम कहें, यहाँ पर आप देख सकते हैं गेटमैन का जो केबिन है तैयार है, रेलिंग्स यहाँ पर लग गई हैं लेवल क्रॉसिंग पर। सामने आपको ओएचई के मास्ट भी नज़र आ रहे होंगे और यहाँ पर बैलस्ट बिछा दिया गया है, कंक्रीट के स्लीपर्स साइड में यहाँ पर रख दिए गए हैं। और ये वो पुल है जहाँ से फिर हमारे माला फॉरेस्ट की बाउंड्री शुरू होती है, यहाँ से सीमा माला जंगल की शुरू होती है। इस पुल को जैसे ही आप क्रॉस करेंगे, पुराने ज़माने का मीटर गेज का पुल ये नहर के ऊपर रखा हुआ है। शारदा कैनाल जो हमारी यहाँ से निकलती है, ब्रांच कैनाल्स हैं सारी यहाँ पर नहरें, उसके ऊपर ये मीटर गेज का पुल अभी डिसमेंटल किया जाना है, इसको तोड़ा जाना है। और यहाँ से आगे अभी कार्य जंगल में साफ सफाई का शुरू हुआ है, बहुत हल्का फुल्का झाड़ियाँ जो है यहाँ से जो सामने संदई हॉल्ट आपको नज़र आ रहा है, इधर हमारे मैलानी की दिशा हो जाएगी, शाहगढ़ की दिशा। तो यहाँ तक सामने बैलस्ट जो है स्प्रेड कर दिया गया है, उसको बिछाने का काम यहाँ पर सामने आपको दिख रहा होगा, गिट्टी फैली हुई है, बैलस्ट यहाँ पर फैला हुआ है। सुबह सुबह का समय है, हालांकि तराई में अभी भी कोहरा थोड़ा थोड़ा धुंध लग जाती है। लखनऊ में तो मौसम साफ हो चुका है, लेकिन अभी तराई क्षेत्रों में सुबह सुबह तड़के थोड़ी सी धुंध रहती है। तो यहाँ पर सुबह सुबह ये वीडियो शूट किया सुखलाल वर्मा जी ने और हमको भेजा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंक्रीट के स्लीपर्स अब साइट पर पहुँच गए हैं। पूर्व का वीडियो जब हमने किया था संदई हॉल्ट से, तो यहाँ पर रेल बेड कंप्लीट हो गया था, लेकिन ये कंक्रीट के स्लीपर्स और बैलस्ट यहाँ पर नहीं पड़ा था। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि रेल बेड के ऊपर बैलस्ट बिछाने का काम ये कर लिया गया है। साथ ही साथ जो कंक्रीट के स्लीपर्स हैं जिनके ऊपर ट्रैक बांधा जाएगा, शाहगढ़ से आगे ट्रैक डालने का काम अब शुरू हो जाएगा, शुरू भी हो चुका है। धीरे धीरे ये कार्य देखिए ट्रैक वर्क के अंदर ही इसको माना जाता है। और जो ओएचई के कार्य यहाँ पर आप देख सकते हैं मास्ट डालने का काम है 90 डिग्री पर, ये सारे मास्ट भी देखिए इरेक्ट हो गए हैं, क्योंकि केपीटीएल ये रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का जो कार्य है वो कर रही है और अभी एनओसी नहीं मिल पा रही है। एक छोटी सी एनओसी के चलते मैलानी से शाहगढ़ का जो पैकेज है रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य वो लटका हुआ है। कुरैया के पास 900 मीटर के आसपास का ट्रैक है जिसमें तार लगना बाकी है। मार्च तक कोशिश की जा रही है, जैसा सूत्र बता रहे हैं कि कम से कम शाहगढ़ तक सेक्शन किसी तरह चालू हो जाए। इसके लिए अब तैयारियां चल रही हैं, दबाव भी पड़ रहा है। पूरनपुर की जो बिल्डिंग है स्टेशन की वो भी लगभग तैयार हो गई है, वो भी कार्य अंतिम चरण में है वहाँ पर। लेकिन शाहगढ़ से आगे जो 22 किलोमीटर का अभी हमारा सेक्शन है पीलीभीत जंक्शन तक, लगभग दो वर्ष का समय लग जाएगा। आप मान के चलिए अभी टाइम लगेगा, डेढ़ से दो साल का समय अभी इसमें लगेगा कार्यों को पूरा होते, क्योंकि शाहगढ़ से संदई तक, संदई हॉल्ट का बोर्ड आ गया देखिए, ग्लो साइन बोर्ड यहाँ पर नए लगा दिए गए हैं, चमक रहे हैं। और जो स्टेशन है यहाँ पर जो हॉल्ट है, संदई का जो प्लेटफॉर्म है जिसको कहते हैं, आप देख सकते हैं वो काफ़ी अच्छा यहाँ पर तैयार कर दिया गया है। लंबा भी है और ऊंचा भी है मानकों के अनुसार, ताकि सुविधा रहे ब्रॉडगेज की ट्रेन पकड़ने में। छोटी लाइन के ज़माने में बहुत छोटा प्लेटफॉर्म हुआ करता था, नीचे था यहाँ पर संदई हॉल्ट पर। अब यहाँ पर प्लेटफॉर्म भी ऊंचा हो गया है। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म के सामने यहाँ पर ओ एच ई मास्ट जितने भी लगे हुए हैं सब 90 डिग्री पर सेट हो गए हैं। इसके अंदर अभी ब्रैकेट्स लगाने का काम यहाँ पर किया जाएगा। साथ ही साथ पीले रंग की पट्टी आप देख रहे हैं, नॉन इंटरलॉकिंग टाइल्स यहाँ पर लगा दिए गए हैं। संदई हॉल्ट पूरी तरह से तैयार है। छोटी सी बिल्डिंग टिकट घर की बनाई गई है, अभी हम आपको आगे दिखाते हैं वीडियो में। बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर छोटी सी बिल्डिंग तैयार की गई है, उसको भी बहुत अच्छे से पेंट वगैरह किया गया है। तो बैलस्ट बिछाने का काम यहाँ पर अब हो गया है। इससे समझ में ये आ रहा है कि जल्दी ही यहाँ पर कंक्रीट के स्लीपर्स को बिछाया जाएगा। संदई हॉल्ट के ऊपर भी आपको बहुत जल्द ट्रैक बंधता हुआ नजर आएगा। ट्रैक बिछाने का काम यहाँ पर भी जल्दी ही कर लिया जाएगा। यहाँ पर बेंचेस लगी हैं, छोटे-छोटे शेल्टर हैं और आप देख सकते हैं बाघ की आकृति बनी हुई है टिकट घर के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर अक्सर टाइगर्स नज़र आ जाते हैं। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यहाँ पर टाइगर का दिखना, बाघ का, क्योंकि यहाँ पर पूरा ही एरिया ये बाघ का घर है, क्षेत्र है। ऊपर देखिए बारहसिंघा बने हुए हैं। तो यहाँ पर तरह तरह की वन्य प्राणी जो हैं उनकी आकृतियाँ उकेरी गई हैं। और छोटी सी ये टिकट विंडो है, टिकट घर जिस पर लिखा हुआ है। संदई हॉल्ट पूरी तरह से कंप्लीट है। जो सिविल वर्क होते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम, प्लेटफॉर्म और यहाँ पर जो छोटा सा टिकट घर है, बिल्डिंग छोटी सी, ये विकलांगों के लिए, दिव्यांगों के लिए आने का जो रास्ता है वो बना दिया गया है। स्टेनलेस स्टील के यहाँ पर रेलिंग्स लगी हुई हैं। तो हॉल्ट पूरी तरह से तैयार है और उसके सामने अब यहाँ पर कंक्रीट के स्लीपर्स पहुँच गए हैं। तो इसको देख करके ये लग रहा है, सामने आप देख सकते हैं रोलर खड़ा हुआ है जो कि चल रहा है, इसको लेवल कर रहा है। और बहुत जल्द यहाँ पर कंक्रीट के स्लीपर्स को रख करके जो रेल्स हैं उनको बांधा जाएगा। ट्रैक वर्क यहाँ पर कंप्लीट किया जाएगा, जिसके लिए यहाँ पर साइट पर अब कंक्रीट स्लीपर्स को पहुँचा दिया गया है।
और ओएचई के कार्य में भी यहाँ पर अब शाहगढ़ से आगे यहाँ तक तो कार्य फिलहाल पोल डालने का, जो मास्ट डालने का है, इरेक्ट करने का, वो हो गया है। और फिर इसके बाद अगर आप माला से आगे चलेंगे द्यूरी की दिशा में तो वहाँ पर कार्य तेज़ी से चल रहा है। द्यूरी से माला की दिशा में और द्यूरी से पीलीभीत जंक्शन की दिशा में ओएचई की फाउंडेशंस बनाई जा रही हैं और मास्ट डालने का काम वहाँ पर हो रहा है। लेकिन अभी जंगल के अंदर, माला फॉरेस्ट के अंदर चूँकि एनओसी का इंतज़ार हो रहा है, उसके बाद ही वहाँ पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन से संबंधित कुछ भी कार्य हो पाएंगे। माला के स्टेशन धीरे धीरे तैयार हो रहा है, निर्माण वहाँ पर चल रहे हैं। माला स्टेशन के ऊपर जो प्लेटफॉर्म की ठोकर वगैरह है वहाँ पर तैयार की जा रही है, कार्य तेज़ी से वहाँ पर चल रहे हैं। स्टेशन पर कार्य हो रहा है, लेकिन अभी जंगल के अंदर कार्य बहुत धीमी गति से चल रहा है। विशेषकर जो सात से आठ किलोमीटर का हमारा जंगल का एरिया पड़ता है, कोर टाइगर रिजर्व जिसको आप कह सकते हैं, माला के अंदर का जो एरिया है, विशेषकर नहर के बाद जहाँ से शुरू होता है संदई के आगे से, वहाँ से लेकर के माला का जो स्टेशन है वहाँ तक जो पुल अभी बनना है वो बाकी है, उसमें भी समय लगेगा। साल भर कहीं नहीं गया है, तो अभी भी यहाँ से मैं साल भर का समय आराम से लेकर के चल रहा हूँ कि साल सवा साल लग जाएगा। और 2024 तो कहीं नहीं गया है। ये सेक्शन खुलते खुलते 2024 में जाकर के अगर संभव होगा तो सेक्शन शुरू हो पाएगा, उससे पहले तो संभावना मुझे नज़र नहीं आती है वर्ष 2023 में। हाँ, कोशिश की जा रही है मैलानी से आगे शाहगढ़ तक एनओसी जब मिल जाता है, रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य पूरे हो जाते हैं, तो उसके बाद इज्जत नगर मंडल कोशिश कर सकता है रेलगाड़ियों के विस्तार की या कुछ नई ट्रेन लखनऊ से शाहगढ़ तक, पूरनपुर तक चलाई जा सकें और मालगाड़ियाँ शुरू करनी चाहिए ताकि फिर जो आमदनी है रेलवे की वो भी शुरू हो, पूरनपुर के यात्रियों को भी सुविधा मिले। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना सारा चट्टा बैलस्ट का लगा हुआ है। सामने आप देख सकते हैं संदई हॉल्ट का यहाँ पर दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं। सुबह सुबह का नज़ारा, बेंचेस लगी हुई हैं, कुछ वृक्षारोपण भी यहाँ पर किया गया है, कुछ पौधे भी लगाए गए हैं और यहाँ पर कंक्रीट स्लीपर्स को ला करके रख लिया गया है। तो इससे लग रहा है कि फरवरी के महीने में आप मान के चलिए कि यहाँ पर ट्रैक बांधने का काम शुरू हो जाना चाहिए, क्योंकि फरवरी अब आने ही वाला है। तो पिक्चर फरवरी के बाद कुछ क्लियर होगी कि शाहगढ़ से संदई तक जो कार्य हो रहे हैं उसकी क्या प्रोग्रेस होती है यह पता चलेगा, क्योंकि धीरे धीरे दिन बड़े हो रहे हैं और सर्दी धीरे धीरे कम होगी जब, तो कार्यों में कुछ रफ्तार आएगी। तो प्लेटफॉर्म के अब हम लोग दूसरे छोर पर पहुंच गए हैं। प्लेटफॉर्म पूरा कंप्लीट है संदई हॉल्ट का और यहाँ पर बैलस्ट आप देख सकते हैं नीचे बिछा हुआ है, छोटी वाली बजरी पड़ी हुई है, कंक्रीट के स्लीपर्स यहाँ तक रख दिए गए हैं और उम्मीद की जा रही है कि जल्दी ही यहाँ पर ट्रैक बांधने का कार्य होगा, क्योंकि ये बहुत रिमोट एरिया है। यहाँ से वीडियो कर पाना या मंगवाना बहुत मुश्किल, एक चुनौती भरा हो जाता है कार्य, क्योंकि यहाँ पर कोई सब्सक्राइबर्स एज सच नहीं रहते हैं, यहाँ पर सब दूर दूर रहते हैं।
तो जो भी वीडियो जिस प्रकार से यहाँ तक हम तक पहुँच पाता है, आप तक अपडेट हम पहुँचा रहे हैं संदई से। दिउरी, माला और संदई तीनों ही बहुत रिमोट एरियाज़ हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से बैलेस्ट को अब स्प्रेड किया जा रहा है। कार्य देखिए तेज़ी से चल रहा है, कार्यों में कुछ रफ्तार है। तो उम्मीद है आज की अपडेट आपको पसंद आई होगी संदई हॉल्ट से। और अभी कार्य होने में भी समय लगेगा, जैसा आपने देखा नहर का जो पुल है अभी डिसमेंटल नहीं हुआ है, आगे साफ सफाई कुछ शुरू हुई है। और फरवरी में जैसा सुन रहे हैं और जैसा बता रहे थे सुखलाल जी कि अब कार्य तेज़ होंगे, फरवरी से दिन बढ़ जाएगा, तो उसके बाद जंगल में साफ सफाई का काम शुरू होगा। पहले ट्रैक ताकि नज़र आए, विजिबल हो, उसके बाद जेसीबी की मदद से ट्रैक को उखाड़ा जाएगा और उसके बाद फिर आगे कार्य बढ़ेगा।